स्वागत है आपका Yojna gyan4u में। और आज पेंशन कर्मियों के लिए एक बड़ी खबर आ रही है। पेंशन देना आशीर्वाद है या कृपा? पेंशन देना आशीर्वाद व कृपा नहीं, कर्मियों का अधिकार है। हाई कोर्ट की ये अहम टिप्पणी के बारे में आइए जानते हैं डिटेल में पूरी जानकारी क्या है। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन की घंटी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की जानकारी तुरंत मिल सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। आप अपने सवाल और सुझाव कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। हाई कोर्ट ने कहा है कि पेंशन सहित सेवानिवृत्त परिलाभ देना सरकार का वरदान, आशीर्वाद या कृपा नहीं है, बल्कि यह कर्मचारियों का विधिक अधिकार है और बिना किसी औचित्य इसे देने से इनकार नहीं किया जा सकता। यह टिप्पणी न्यायमूर्ति प्रकाश पारडिया ने छाया की याचिका की सुनवाई करते हुए की है। साथ ही नगर आयुक्त नगर निगम कानपुर से भी सवाल पूछे हैं। हाईकोर्ट ने कहा है कि पेंशन सहित सेवानिवृत्त परिलाभ देना सरकार का वरदान, आशीर्वाद या कृपा नहीं है, बल्कि यह कर्मचारियों का अधिकार है और यह बिना किसी टिप्पणी के इनको देना इनका अधिकार बनता है। साथ ही नगर आयुक्त नगर निगम कानपुर से पूछा है कि दिसंबर 2023 तक इसे कितने कर्मचारी सेवानिवृत्त हो चुके हैं जिन्हें सेवानिवृत्त लाभ प्रदान नहीं किए गए हैं और पेंशन को लेकर कितनी याचिकाएं हाई कोर्ट में लंबित हैं। कुछ लंबित याचिकाओं का उल्लेख करते हुए कोर्ट ने जानकारी मांगी है कि अभी तक सेवानिवृत्त लाभ प्रदान करने के लिए क्या कार्रवाई की गई है। प्रकरण में अगली सुनवाई 9 अप्रैल को होगी। कोर्ट ने के आर सुंदरम बनाम तमिलनाडु राज्य व अन्य कई केसों में Supreme court द्वारा दिए गए फैसलों का हवाला भी दिया है। कोर्ट ने कहा कि कर्मचारी को पेंशन देना उसकी लंबी सेवा का पुरस्कार भी नहीं है, बल्कि यह सरकार का बाध्यकारी दायित्व है अधिकार के रूप में जिसका दावा किया जा सकता है। याची के पति निगम में सफाई कर्मी थे, उन्हें सेवानिवृत्ति परिलाभों का भुगतान नहीं किया गया तो याचिका दायर की गई। कोर्ट ने नगर आयुक्त से पूरी जानकारी के साथ व्यक्तिगत हलफनामा मांगा और तलब किया। हलफनामा दाखिल किया गया, किंतु इसमें सेवानिवृत्त परिलाभों के बारे में कोई जिक्र नहीं है। केवल इतना लिखा गया है कि एलआईसी लखनऊ को बीमा राशि भुगतान के लिए 23 मार्च 2024 को लिखा गया है। कोर्ट इस सफाई से संतुष्ट नहीं हुई। कोर्ट ने कहा, इस तरह की तमाम याचिकाएं कोर्ट में दाखिल हो रही हैं जिनमें सेवानिवृत्त परिलाभों के भुगतान का समादेश जारी करने की मांग की गई है। दर्जनों याचिकाएं आज भी लगी हैं। कोर्ट ने कहा, पेंशन आदि पाना कर्मचारी का अधिकार है, कोई कृपा दया नहीं है, समय से भुगतान किया जाना चाहिए। अगली तिथि को भी नगर आयुक्त को हाजिर होने का निर्देश दिया गया है। नगर आयुक्त कानपुर से विवरण मांगने के साथ पूछा कि अभी तक सेवानिवृत्त लाभ प्रदान करने के लिए क्या कार्रवाई की गई है। और ये जो फैसला है और ये जो लाइनें बोली गई हैं वो इलाहाबाद Supreme court की तरफ से हैं। तो अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो और ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। बने रहिए चैनल के साथ। धन्यवाद।